नमस्कार। इंसान का सबसे बड़ा वहम क्या होता है? सबसे बड़ा भ्रम, अभी तो बहुत समय पड़ा है। जब इंसान ये सोच लेता है कि अभी तो बहुत समय पड़ा है ना, तो उसके लिए बहुत नुकसानदायक होता है। स्टूडेंट हो आप, बिजनेसमैन हो या आप एम्प्लॉय हो, कुछ भी हो, आपको कुछ भी वर्क दिया है जैसे, और जैसे ही उस कार्य की डेडलाइन नज़दीक आती है, आप सोचते हो अभी तो टाइम पड़ा है यार, कर लेंगे कर लेंगे, और जैसे ही उस कार्य की डेडलाइन नज़दीक आती है और फिर आप उस कार्य को जल्दबाजी में करते हो, और जल्दबाजी में वो कार्य क्या होता है, बिगड़ जाता है। उस कार्य में परफेक्शन नहीं आता है, वो कार्य आपका टॉप नहीं हो पाता है। किस वजह से? आपका ये वहम होता ना, अभी तो बहुत टाइम है यार, कर लेंगे। ऐसे कभी मत करना। जब आपने किसी भी वर्क में यह सोच लिया कि अभी तो बहुत बड़ा टाइम है और कर लेंगे, समझ लेना वो कार्य आपका बिगड़ जाएगा। स्टूडेंट, जो स्टूडेंट साल भर पढ़ाई नहीं करते, एग्जाम से दो या तीन महीने पहले पढ़ाई करते हैं, तो उनके मार्क्स अच्छे आते हैं क्या? नहीं आते। क्यों नहीं आते? क्योंकि वो सोचते कि अभी तो बहुत टाइम पड़ा है। जब क्लासें स्टार्ट होती है तब बच्चे क्या, ओह अभी तो नौ महीने पढ़े और दस महीने पढ़े, एग्जाम में पढ़ लेंगे। लेकिन जो बच्चा ये सोचता है कि मेरा एग्जाम बहुत नज़दीक है और वो शुरू से पढ़ने लग जाता है, तो उसे कभी भी कठिनाई का सामना नहीं करना पड़ता। जब एग्जाम नज़दीक आते हैं ना, तो उसे ये महसूस नहीं होता कि यार मैंने कुछ नहीं पढ़ा है। क्यों? क्योंकि वो तो साल भर मेहनत करता रहता है। इसलिए ये कभी वहम, ये कभी भ्रम मत रखना अपने आप में कि यार अभी तो बहुत बड़ा समय पड़ा है। जिसने भी ये किया कि अभी तो बहुत समय पड़ा है, वो कभी कुछ नहीं कर पाया है। इसलिए ये वहम इंसान को जीवन में कभी आगे बढ़ने नहीं देता। जहां होता है वही रह जाता है। वहम में रहता है कि मेरे पास बहुत टाइम पड़ा है, बहुत टाइम पड़ा, और जब उस कार्य की डेडलाइन नज़दीक आती है तो वो कार्य जल्दबाजी में, हड़बड़ाहट में सही नहीं होता है, और कार्य सही नहीं होता है तो फिर आप उस कार्य में परफेक्शन कैसे लाओगे? उस कार्य का अच्छा रिजल्ट कैसे लाओगे? उस कार्य को औरों से कैसे बेहतर कर पाओगे? जल्दबाजी में करोगे तो नहीं कर पाओगे। इसलिए ये वहम कभी मत रखना कि मेरे पास बहुत समय पड़ा है, बहुत समय पड़ा है, मैं कर लूंगा। ऐसे करने वाला व्यक्ति वो कभी भी आगे नहीं बढ़ पाता है, है जहां की जहां स्टॉप रह जाता है। इसलिए ये वहम कभी मत रखना कि मेरे पास बहुत समय पड़ा है, मैं कर लूंगा, अभी तो बहुत समय पड़ा है। अगर आप भी ऐसा करते हो ना तो संभल जाना, अभी से संभल जाना। कोई भी वर्क मिला है तो उसके लिए रात दिन मेहनत अभी से शुरू कर लेना। भले ही उस वर्क के लिए आपके पास छः महीने पड़े, साल भर पड़े हैं, लेकिन तैयारी अभी से करनी है।
मेहनत अभी से करनी है। अगर आप अभी से तैयारी करोगे, आप अभी से मेहनत चालू कर दोगे, तो उस कार्य में जो आपका परफेक्शन निकल के आएगा ना, इतना टॉप निकल के आएगा कि लोग देखते रहेंगे यार वाकई में क्या कार्य किया है। कैसे? क्योंकि आपकी अच्छी तैयारी थी, आपकी अच्छी मेहनत थी और आपने कोई हड़बड़ी में वो कार्य नहीं किया, आपने वो कार्य आराम से किया। इसलिए अगर आप जल्दबाजी में, हड़बड़ी में कार्य करोगे ना, तो वो कार्य कभी सही नहीं होगा। और ये कभी वहम मत रखना कि मेरे पास बहुत समय पड़ा है, ये रखोगे ना तो आप लाइफ में कभी आगे नहीं बढ़ पाओगे।